हेलो व्यूअर्स, मैं सुदर्शन, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल सुदर्शन वेल्थ एडवाइजर में। आज के इस वीडियो सेशन में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जो कि है screener बेसिस पे, यानी कि किस तरह से हम स्टॉक्स यानी कि शेयर्स को screener के थ्रू शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं आइदर इंट्राडे या फिर Swing Trading के लिए। और swing in the sense one week या fifteen days, at max fifteen days तक आपको होल्ड करना होगा, उससे ज़्यादा भी नहीं। तो वन वीक या टेन टू फिफ्टीन डेज के भीतर आप किस तरह से टू टू थ्री या फिर फाइव परसेंट अर्न कर सकते हैं शेयर्स में इन्वेस्ट करके, ना कि ऑप्शन ट्रेडिंग, प्योरली इन्वेस्टमेंट करके आप किस तरह से प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं वो मैं आपको आज दिखाने और समझने की समझाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि गूगल पे टाइप करना है चार्टिंग। सो चार्टिंग वेबसाइट हम प्रिफर करेंगे स्टॉक screener के लिए, बहुत ही बढ़िया वेबसाइट है चार्टिंग वेबसाइट। तो इस चार्टिंग वेबसाइट को क्लिक करते ही आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जिसमें कि एक ऑप्शन होगा स्क्रीनिंग का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीनर्स, इस screener को मैं क्लिक करूँगा, ठीक है। screener को क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम सर्च करेंगे, जो चाहे आप सर्च कर, कर सकते हैं। मैं सर्च करूँगा बुलिश, ठीक है, engulfing, okay, BullishEngulfing for example, ये BullishEngulfing एक कैंडल स्टिक पैटर्न है, तो मैं BullishEngulfing सर्च करूंगा और यहाँ पे सर्च स्कैन्स को मैं क्लिक करूंगा, ठीक है। तो आपको बहुत सारे जो BullishEngulfing बेस्ड स्क्रीनर्स है वो अवेलेबल हो जाएंगे। इसमें से आप आ, हर कोई screener चेक कर सकते हैं। मैंने एक आ, चेक किया है आ, और ओपन किया है उसको यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप रन स्कैन क्लिक करोगे तो आपको स्टॉक्स यहाँ पे फिल्टर होके नज़र आएंगे। बट अभी आ, कल के लिए कोई भी स्टॉक BullishEngulfing पैटर्न में एलिजिबल नहीं था, इसलिए यहाँ पे कोई सजेशन आया नहीं है। तो अभी मैं क्या करूँगा, आपको प्रीवियस रिजल्ट्स दिखाने के लिए यहाँ पे बैक टेस्ट रिजल्ट को क्लिक करूंगा। बैक टेस्ट रिजल्ट को क्लिक करते ही ये यहाँ पे स्क्रॉल डाउन हो जाएगा पेज और यहाँ पे आपको रिजल्ट मिलेगा पिछले नाइन मंथ का। सो पिछले नौ महीनों में किस शेयर्स में BullishEngulfing फॉर्मेशन हुआ था वो सब यहाँ पे लिस्ट डेट वाइज आ जाएंगी। तो इसको हम क्लिक करेंगे डाउनलोड के लिए, तो डाउनलोड को हम क्लिक करेंगे, ठीक है। और जहाँ चाहे आप आपके डेस्कटॉप पे डाउनलोड कर सकते हैं, तो मैं प्रीफर करता हूँ डेस्कटॉप पाथ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ डाउनलोड, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद मैं उसको प्रीफर करूँगा, ठीक है। मैं उस पर क्लिक करके ओपन करूँगा। ये आप लाइव मार्केट्स में भी इसको यूज़ कर सकते हैं और इफ़ चार्ट एनालिसिस के बेसिस पे अगर आपको सही लगे तो आप इसमें पोजीशन भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे डेट वाइज सभी सजेशंस आ गए हैं। मैं रिसेंट देखना चाहूँगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, फाइन, और सबसे बॉटम में रहेगी लेटेस्ट सजेशन, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ मार्च के दिन सजेशन मिला था पीवीआर का। तो अभी मैं अपना चार्ट ओपन करूँगा ट्रेडिंग वेबसाइट पे और यहाँ पे मैं टाइप करके चेक करूँगा कि क्या पीवीआर में BullishEngulfing फॉर्मेशन हुआ था, और अगर हुआ हो तो देखेंगे क्या कुछ प्रॉफिट हमें होता आज अगर पोजीशन अपनी होल्डिंग पे रहती तो, ठीक है। तो पीवीआर शेयर को मैंने यहाँ पे सर्च किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। ये जो ग्रीन कैंडल आपको दिख रहा है, डेट वाइज देखना है, देखिए वेडनेसडे फर्स्ट मार्च 2023, ये है BullishEngulfing candle. BullishEngulfing हम क्यों कहते हैं इसे, बिकॉज ये जो ग्रीन कलर की कैंडल है, इसकी अगर आप बॉडी देखें तो ये प्रीवियस डे के जो कैंडल है उसको पूरी तरह से कवर कर रही है, एनगल्फ कर रही है, ठीक है ना। तो इसीलिए हम इसको BullishEngulfing कैंडल कहते हैं। तो आप देख सकते हैं ये था फर्स्ट मार्च का। अगर आप सेकेंड मार्च के दिन भी पोजीशन लेते तो देख हम जस्ट क्रॉस चेक करेंगे क्या प्रॉफिट होता हमारा। और ये देखिए अगर सेकेंड मार्च के अ, अगर आप ओपनिंग के दौरान पोजीशन बनाते सुबह सवा नौ बजे, मान के चले two two five rupees here and there भी हम कंसिडर करते हैं, तो रफली अभी आप प्राइस यहाँ पे देख सकते हैं, ओपनिंग प्राइस जो है वो है one thousand five hundred and thirty five, opening price जो है one thousand five hundred and thirty five है, बट मैं one thousand five hundred and forty भी अगर कंसिडर करता हूँ, एक फाइव रुपीज़ के बाद अगर मेरी ऑर्डर भी प्लेस हो जाती है तो one thousand five hundred and forty भी अगर मैं कंसिडर करता हूँ तो देखिए ये सेकेंड मार्च का पोजीशन है। और थर्ड मार्च का जो क्लोजिंग है यहाँ पे आपको कॉर्नर राइट बॉटम कॉर्नर में दिख रहा है one thousand five hundred and fifty three. So अगर वन थाउजेंड फाइव फोर्टी को भी अगर मैं खरीदता तो वन थाउजेंड फाइव फिफ्टी थ्री का ये क्लोजिंग है, बट टाइमिंग 1555 तो वहाँ पे थर्ड ऑफ मार्च को ये ट्रेड कर रहा था, तो अगर फिफ्टीन रुपीज़ अपसाइड को भी मैं बेचता तो आई वुड हैव अर्नड, मैं वन परसेंट अर्न कर, करता, ठीक है। तो दो दिनों में ही वन परसेंट मुझे यहाँ पे मिलता पीवीआर में, ठीक है। हम और भी क्रॉस चेक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे, अ, ये है ट्वेंटी एट फरवरी अदानी एंटरप्राइज, तो इसमें भी हम देखेंगे, ठीक है। अदानी एंटरप्राइज फाइन, डेट याद रखना है ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी, ठीक है, ओके। तो अब जो अदानी का चार्ट आएगा उसमें ट्वेंटी एट को पहले हम चेक करेंगे कि क्या BullishEngulfing था। ये देखिए ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी, आप नीचे डेट दे सकते हैं एक्स एक्सिस पे, और ये देखिए ये जो ग्रीन कैंडल है ये रेड कैंडल को पूरी तरह एंगल्फ कर रहा है। तो ट्वेंटी एथ को छोड़िए, अगर आप नेक्स्ट डे फर्स्ट मार्च को भी पोजीशन लेते, अब फर्स्ट मार्च का ओपनिंग वैल्यू है 1425, बट मैंने जैसा कहा कि five ten rupees here and there अगर अपना ऑर्डर भी प्लेस हो जाए तो देखेंगे कि, कि रियली क्या हम प्रॉफिट में रहते हैं। तो अभी देखिए fourteen thousand, sorry, one thousand four thirty को भी अगर आपका ऑर्डर प्लेस होता तो जो तीन दिन हो चुके हैं फर्स्ट सेकेंड और थर्ड, आप यहाँ पे राइट बॉटम में देख सकते हैं प्राइस अठारह सौ तक है। तो अगर आप four, one thousand four hundred and thirty को भी खरीदते तो अभी अठारह सौ तक आ चुका है, यानी कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ अप। बट आप जैसा कि जानते हैं अभी फ़िलहाल अदानी के शेयर्स में वाइल्ड मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है, तो टाइम बीइंग हम इसको स्किप कर देंगे। वैसे तो प्रॉफिट हुआ ही है, बट टाइम बीइंग हम इसको ना कंसिडर करें, ठीक है। अनदर प्रायोरिटी ट्वेंटी सेवेंथ फरवरी आईसीआईसीआई बैंक, हम देखेंगे ट्वेंटी सेवेंथ फरवरी आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है। अब ट्वेंटी सेवेंथ फरवरी के दिन पहले हमें चेक करना है कि क्या BullishEngulfing फॉर्मेशन हुआ था, और उसके बाद देखना है कि अगर हम प्रॉफिट में रह पाते हैं या लॉस में। तो ये देखिए बेस्ट एक बिग बुलिश कैंडल है जो प्रीवियस डे रेड कैंडल को एनगल्फ कर रहा है। नेक्स्ट डे अगर आप पोजीशन बनाते यहाँ पे समवेयर अराउंड एट, ओपनिंग प्राइस था एट फिफ्टी फाइव, अप्रॉक्सीमेटली एट फिफ्टी फाइव, तो अगर मान के चले टू रुपीज़ here and there, मतलब उस दिन का हाई था एट फिफ्टी एट, अगर एट फिफ्टी एट हाई पे भी अगर आपका ऑर्डर प्लेस होता तो अभी आज देखिए एट सिक्सटी एट है, तो एट फिफ्टी फाइव से लेके eight sixty eight thirteen rupees, and percentage wise अगर हम कैलकुलेट करें तो approximately it would be more than one point five percent, तो वन परसेंट प्रॉफिट में हम रहते चार दिनों में, ठीक है। अब कुछ इंटरमीडिएट डेट्स चूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अभी दिसंबर के बारे में देखेंगे, दिसंबर, और इसमें हम प्रेफर करेंगे अपोलो टायर ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर, ठीक है। मैं रैंडमली सिलेक्ट कर रहा हूँ, आप चाहे तो इसको बैक टेस्ट कर सकते हैं सभी शेयर्स पे। अगर आपको प्रॉफिटेबल लगा तो आप इसको प्रीफर करेंगे कैश सेगमेंट में इन्वेस्ट करके ट्रेड करने के लिए, और at least you can earn one percent of profit within one week. एक हफ्ते में आप एक परसेंट तो प्रॉफिट कम से कम कमा लेंगे। देखेंगे, बट पूरा एनालाइज करना है, कंक्लूड करना है, और अगर आपको लगे ये सही हो तो ही आपको ट्रेड करना है, पोजीशन लेना है, एल्स आप मेरे इस नॉलेजेबल वीडियो को निगलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी जो अपोलो टायर का यहाँ पे डेट था, मैं जस्ट एक बार देख लेता हूँ, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर, ओके। तो यहाँ पे देखिए ये है ट्वेंटी नाइन दिसंबर, तो एनगल्फिंग फॉर्मेशन है, यस, क्योंकि ये ग्रीन कैंडल अपने प्रीवियस डे रेड कैंडल को पूरी तरह से एनगल्फ कर रहा है, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं एक अपसाइड मूवमेंट यहाँ पे है। अगर मैं नंबर ऑफ डेज भी काउंट करूँ तो देखिए one two three four five, five days, यानी कि ऑलमोस्ट वन वीक, वन वीक में ही आपको मिनिमम वन परसेंट मिल जाता। देखिए ना, अगले दिन अगर यहाँ पे हम पोजीशन बनाते, फॉर एग्जाम्पल थ्री ट्वेंटी एट मान के चलिए थ्री ट्वेंटी एट को हम पोजीशन बनाते हैं। मैंने तो लोएस्ट पॉइंट भी कंसिडर किया नहीं है, समवेयर अराउंड हाई, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर्स वैसे ही करते हैं, लोएस्ट पॉइंट दिखाएँगे, हाईएस्ट दिखाएँगे, बोलेंगे इतना प्रॉफिट हो गया। I believe in realistic approach. तो यहाँ पे अगर टू थ्री ट्वेंटी एट को भी आपका ऑर्डर प्लेस हो जाता और फाइव डेज के लिए भी आप रुकते हैं तो देखिए ये है थ्री ट्वेंटी एट और समवेयर अराउंड ये है three thirty eight, so ten rupees, percentage wise three percent. But जैसा कि मैंने कहा कि, uh, हमें तो भविष्यवाणी आती नहीं है कि बॉटम में खरीदा टॉप पे बेचा, तो बट रफली अगर हम कैलकुलेट करें तो थ्री परसेंट का मूव फाइव डेज में हमें मिला था, बट हमने क्या तय किया है कि मिनिमम वन परसेंट प्रॉफिट हमें लेना है, तो वन परसेंट तो आप इसमें से प्रॉफिट पे एग्जिट कर पाते डेफिनेटली विद इन वन वीक, ठीक है। अब तक हमने चार शेयर्स में एनालाइज किए तो सभी शेयर्स में मिनिमम वन परसेंट मिला है वन वीक के अंदर, ठीक है। वही तरीका आपको याद रखना है। अभी और दो तीन शेयर्स का मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा, अभी थोड़ा और पास्ट में जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, अ, चलो, अ, ये देखेंगे फिफ्टींथ ऑफ इलेवन यानी कि नवंबर, बालकृष्ण इंडस्ट्री, ठीक है, Balkrishna industry, fine, fifteenth of November, ठीक है। तो अभी बालकृष्ण में फिफ्टींथ ऑफ नवंबर के दिन हम देखेंगे कि अगर BullishEngulfing हुआ था क्या, अगर होता है तो क्या हम with in one week one percent कमा पाते, ठीक है, कैश सेगमेंट में। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं fifteenth of November big bullish candle, उसके बाद देख सकते हैं सीधा अपवर्ड रैली। अगर आप नेक्स्ट डे भी पोजीशन बनाते, से फॉर एग्जांपल समवेयर अराउंड one thousand nine hundred and sixty, उन्नीस सौ साठ को भी अगर आप पोजीशन बनाते और अब देखिए फाइव टू सिक्स डेज में आपको वन परसेंट का प्रॉफिट मिल जाता। अगर अगले भी दिन अगर हम देखते हैं तो अगले दिन का हाई था ऑलमोस्ट, अ, वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी और यहाँ पे अगर आप पोजीशन बनाते वन थाउजेंड नाइन सिक्सटी तो ऑलमोस्ट थर्टी रुपीज़ यानी कि मोर देन वन परसेंट का प्रॉफिट दो दिनों में ही मिलता, ठीक है। और पुराना हम देखेंगे, प्रोफो-, अक्टूबर को हम प्रेफर करेंगे। फॉर एग्जांपल अभी अक्टूबर परसिस्टेंट सिस्टम को देखेंगे टेंथ ऑफ अक्टूबर, ठीक है। यूजुअली मेरी हैबिट यही होती है कि जब कभी मैं कोई screener प्रेफर करता हूँ तो वन ईयर तक का बैक टेस्ट करता हूँ, चाहे मुझे उसके लिए दो चार दिन इन्वेस्ट क्यों ना करने पड़े, बट वंस, अ, जब मैं श्योर हो जाऊँ कि ये वर्क करता है तभी मैं इसको प्रीफर करके इन्वेस्ट करता हूँ। तो इसको मैंने प्रीफर किया है पास्ट में, अभी भी करता हूँ, इसीलिए मैं ये आपको शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो टेंथ ऑफ अक्टूबर के दिन हम देखेंगे क्या परसिस्टेंट में BullishEngulfing फॉर्मेशन था, अगर था तो क्या हम प्रॉफिट में रहते, ठीक है। ये देखिए ये है टेंथ ऑफ अक्टूबर, ठीक है। ये green candle previous day red candle को कंप्लीटली एनगल्फ कर रहा है। अगर नेक्स्ट डे हम पोजीशन बनाते, अब यहाँ पे मैं कंसिडर करूंगा समवेयर अराउंड मिड, अ, three thousand five hundred and ninety, three thousand five hundred and ninety को भी आप पोजीशन बनाते तो देखिए वैसे तो, अ, कंटिन्यूस इसमें अपसाइड मूवमेंट आ गया है, बट हम काउंट करेंगे नेक्स्ट फाइव टू सिक्स डेज में क्या कुछ सिनारियो था, ठीक है। तो ये है वन, जिस दिन हमने बाई किया, one two three four five. अब इस यहाँ पे प्राइस देखेंगे three thousand six hundred and thirty, so three thousand five ninety से लेके थ्री थाउजेंड सिक्स थर्टी तक ऑलमोस्ट थर्टी रुपीज़ यानी कि अप्रॉक्सीमेटली वन परसेंट, तो वन परसेंट यहाँ पे भी प्रॉफिट हमारा बनता। तो इस तरह से आपको ये पूरे मतलब पिछले नाइन मंथ्स का डेटा यहाँ पे आपको मिलेगा। अब जुलाई का भी एक हाथ उठा देंगे, ठीक है, हम ये देखेंगे twenty first of July last हम देखेंगे twenty first of July Larsen and Toubro, ठीक है। तो लार्सन एंड ट्यूब्रो का हम एनालिसिस करेंगे ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई का, फाइन। तो इस तरह से आप ये पूरे शेयर्स को एनालाइज करें, ठीक है। प्रॉफिटेबल ज़रूर लगा तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, कुछ क्वेरी हो या फिर कुछ और सजेशंस चाहिए हो तब भी आप मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसको आंसर देने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जस्ट सेकेंड में डेट एक बार cross verify, twenty first of July, ठीक है, ट्वेंटी, ये देखिए ट्वेंटी फर्स्ट एक बिग कैंडल, उसके बाद देखिए कंटिन्यूस अपसाइड, फाइन। अगर नेक्स्ट डे भी आप इसको पोजीशन लेते तो देखिए प्राइस 1770 है नेक्स्ट डे, और one two three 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 days में आप देखिए 1800 तक गया, तो 1770 से लेके 1800 तक थर्टी रुपीज़, यानी कि more than one percent. So within one week यानी कि फाइव टू सिक्स डेज हमें अब तक जितने हमने स्टॉक्स एनालाइज किए रैंडमली सभी में हमको मिनिमम वन परसेंट प्रॉफिट हुआ है। आप मेरा फिर से रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी शेयर्स को एनालाइज करें, देन कंक्लूड करें। अगर आपको सही लगा तभी पोजीशन ले और ट्रेड करें, एल्स आप मेरे इस सजेशन को निगलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरो, मेरा वीडियो प्रॉफिटेबल लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, क्योंकि आपके कमेंट्स और लाइक्स मुझे डेफिनेटली मोटिवेट करेंगे आने वाले दिनों में कुछ ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस बनाने के लिए, ठीक है। ये जो screener मैंने प्रीफर किया था, इस screener का लिंक भी मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से आप प्रीफर कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको Technical Analysis का कोर्स करना हो तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा नंबर यूट्यूब बैनर पे रहेगा, ठीक है। अगर आप मेरे Referral Link से यानी कि डीमैट अकाउंट ओपन करते हैं Zerodha या Upstox में अगर आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करते हैं मेरे Referral Link से, तो आपको मेरे कोर्स में फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिलेगा, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच।